सब्सक्राइब करें हमारा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल और बेल आइकन दबाकर पाएँ सभी नोटिफिकेशन। हरियाणा महिला कांग्रेस के अध्यक्ष sumitra chauhan का इस्तीफा स्वीकार कर दिया गया है। वहीं sumitra chauhan ने MH One News से खास बातचीत करते हुए कहा कि राष्ट्रीय अध्यक्ष पद से इस्तीफे के समर्थन में उन्होंने इस्तीफा दिया था और अब चुनाव को लेकर उन्हें नई जिम्मेदारी दी गई है, जिसके लिए वो पार्टी का धन्यवाद करती हैं।
हरियाणा महिला कांग्रेस के अध्यक्ष sumitra chauhan हमारे साथ मौजूद हैं। मैडम, आपने इस्तीफा दे दिया था क्योंकि राहुल गांधी ने इस्तीफा दे दिया था, अब आप कंटिन्यू कर रही हैं, क्या वजह?
मेरे को लगातार मेरी राष्ट्रीय अध्यक्ष सुष्मिता देव जी ने कई बार बुलाया, हमारी कई सेटिंग्स हुई और हमारे पार्टी के वरिष्ठतम नेताओं के साथ भी हुई, आला कमान से मेरी लगातार मीटिंग हुई। पार्टी के चुनाव में आ, को ध्यान में रखते हुए, क्योंकि मैंने सारा जीवन congress में लगाया है और जो मेरी महिला साथी हैं, मेरे कंधे से कंधा मिलाकर हरियाणा में काम किया है, उनको चुनाव भी लड़ना है। और जो आज मुझे दोबारा से यह जिम्मेदारी रखने के लायक समझा गया, मैं सुष्मिता देव जी का, राहुल गांधी जी का और तमाम पार्टी का तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ।
क्योंकि चुनाव जो है वो बेहद नज़दीक है और ऐसे में जिस तरीके से congress के अंदर, हरियाणा congress में जो स्थिति बनी हुई है, उसको देखकर लगता है कि कहीं ना कहीं पार्टी जो तमाम चीज़ें हैं उनको लेकर कहीं ना कहीं पार्टी में और अपॉइंटमेंट होनी चाहिए, क्योंकि लगातार इस तरीके की स्थिति बनी हुई।
निश्चित आप तौर पे आपने सही कहा कि चुनाव बिल्कुल सिर पर खड़ा है और जितना गंभीर चुनाव के लिए हमें और पहले होना चाहिए था, शायद हम नहीं हुए, कुछ कमियां हमारी रही हैं, लेकिन पार्टी इसको बहुत गंभीरता से ले रही है और हरियाणा में congress की सरकार बनाएंगे, हम सभी एकजुट होकर लड़ेंगे, तमाम 22 जिलों के अंदर हम जाएंगे और बहुत मजबूती से चुनाव लड़ा जाएगा।
गुट जो है वो कम होने की बजाय बढ़ रहे हैं, कहीं ना कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा, अशोक तंवर, किरण चौधरी, रणदीप सिंह सुरजेवाला, इस तरह के तमाम गुट हो रहे हैं और कहीं ना कहीं इलेक्शन के मुहाने पर यदि पार्टी का ये हश्र है तो किस तरीके से मजबूत होगी?
ये तमाम पार्टी के संज्ञान में है और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि बहुत ही जल्दी ये सारे मैटर सुलझा लिए जाएंगे। जिस तरीके से 18 तारीख को चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी रैली कर रहे हैं, वो बिगुल बजाएंगे हरियाणा में एक नई सरकार लाने के लिए और तमाम नेता साथ हैं। अशोक तंवर जी अपने स्तर पर मेहनत कर रहे हैं, रणदीप सुरजेवाला जी अपने स्तर पर कर रहे हैं, किरण चौधरी जी अपने स्तर पर कर रहे हैं, लेकिन congress का एक नारा है, ये आने वाली सरकार हमारी है।
मगर 18 की जिस रैली का आपने जिक्र किया, उस रैली को लेकर भी कहीं ना कहीं उस तरीके से एकजुटता नहीं दिखाई दे रही। भूपेंद्र सिंह हुड्डा अपनी तरफ से उस रैली का आयोजन कर रहे हैं, अशोक तंवर या बाकी नेता उस रैली में आएंगे या नहीं आएंगे वो संशय।
मुझे पूरी उम्मीद है, मैं स्वयं उस रैली में जाऊंगी और सभी पार्टी के नेता उसमें आएंगे, क्योंकि वो congress की रैली है।
क्या आपकी अशोक तंवर या पार्टी के बाकी लोगों से बात हुई है या अपनी तरफ से ये दावा कर रहे हैं?
नहीं, मैं जो बोल रही हूँ, मैं पूर्णतः अपना, मेरा एक विजन है, एक वर्जन है मेरा, मैं महिला congress की अध्यक्ष होने के नाते ये बात बोल रही हूँ, वो पूर्णतया चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी congress के बहुत वरिष्ठ नेता हैं, कई पीढ़ियां उन्होंने congress में गुजारी हैं, वो congress की ही रैली कर रहे हैं और सभी नेता उनकी रैली में होंगे।
तो आप ये मानती हैं कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा का जो राजनीतिक कद है, तो भूपेंद्र सिंह हुड्डा के खेमे की जो डिमांड है, आपको लगता है congress को उस पर भी गौर करना चाहिए, कहीं ना कहीं अध्यक्ष को लेकर परिवर्तन होना चाहिए?
हाई कमान निश्चित तौर पे सभी नेताओं से मिलकर जो फैसला करेगा वो बहुत अच्छा करेगा और भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी सबसे वरिष्ठतम नेता हैं हरियाणा के, इसमें कोई दो राय नहीं है। Thank you.
sumitra chauhan की अपनी क्या राय है कि परिवर्तन होना चाहिए या नहीं?
sumitra chauhan की व्यक्तिगत राय साफ है, सभी को मिलकर चुनाव लड़ना है। हरियाणा में भारतीय जनता पार्टी के कुशासन से पीछा छुड़वाना है और congress का राज बनाना है। Thank you.
तो ये थी sumitra chauhan जी, जिनका साफ तौर पर कहना है कि कहीं ना कहीं तमाम चीज़ों को देखते हुए, चुनाव को देखते हुए उनको एक बार जिम्मेदारी दी है और आने वाले चुनाव में अपनी तरफ से महिला congress पूरी मजबूती से चुनाव मैदान में उतरेगी। कैमरामैन आदित्य पांडे के साथ आलोक सांगवान, MH One News, Delhi.